हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का डिजिटल तैयारी यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चेतन पारिक, आर agrwal सॉल्व कर रहे हैं। हिंदी वाले वर्जन की बात कर रहा हूँ। फिलहाल इसमें हमारा चैप्टर है एलसीएम एंड एचसीएफ। ये हमने शुरू कर दिया है, पाँच पार्ट हमने कर भी लिए हैं, तो वो जरूर देखना, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी इन पाँच पार्ट्स के अंदर। एक एक सवाल हमने सॉल्व किया है तो काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, हमारे इस सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे और छठा पार्ट देखो। छठे पार्ट में पहला सवाल ये आ गया आपके सामने। क्या कह रहा है ये सवाल? ये कह रहा है कि दस हजार के समीपतम कौन सी संख्या है जो तीन चार पाँच छः सात और क्या है आठ में से प्रत्येक से पूर्णतः विभक्त है। ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले इसके अंदर खूब सारे तरीके हैं भैया, आपको मैं बता दूँ। एक तरीका तो है ऑप्शन से आप कर सकते हैं। एक और अच्छा तरीका है जो हम पिछले पार्ट में हमने सीखा था एलसीएम की हेल्प से। तो एक एक ऑप्शन को चेक करें, इससे अच्छा यही होगा कि हम एलसीएम से ही देख रहे हैं, एलसीएम मेथड समझ भी लेते हैं क्या है। तो ये जो संख्या है तीन चार पाँच छः सात और आठ, अगर आपको दस हजार के समीपतम कोई ऐसी संख्या चाहिए जिसमें सबका भाग जाए, इससे पहले हम एक काम करते हैं, हम वह छोटी से छोटी संख्या निकालते हैं पहले तो जिसमें इन सबका भाग जाए, फिर हम दस हजार के समीप पहुंचेंगे उसकी हेल्प से। तो वह छोटी से छोटी संख्या क्या कहलाती है जिसमें दी गई सारी संख्याओं का भाग जाए, तो उसको हम कहते हैं एलसीएम। ये हमने पहले पार्ट में भी डिस्कस किया था और उसके बाद में भी खूब सारे सवाल हमने कर लिए थे। तो इसका निकालो पहले तो आप एलसीएम, ठीक है। तो एलसीएम निकालते हैं वन बाई वन। यहाँ पे मैंने तीन लिखा तो तीन से ये कट गया, तीन से ये कट गया दो बार में। फिर मैंने दो लिखा तो यहाँ पे दो लिखा तो ये दो कट गया, यहाँ से ये दो कट जाएगा, ये आ गया यहाँ पर चार। फिर मैं लेता हूँ चार तो ये कट गया और ये दो भी कट गया। फिर मैं लेता हूँ पाँच और फिर सात, ये दोनों ही कट जाएंगे। देखो ये एलसीएम निकाला, फास्ट निकालना है तो सबसे बेस्ट यही है। अब इन सबको गुणा करा लो तो कितना आएगा, सातों पंजे पैंतीस, पैंतीस इंटू दो कितना हो गया सत्तर, सत्तर इंटू चार कितना हो गया दो सौ अस्सी, और दो सौ अस्सी इंटू तीन कितना हो गया, तो यहाँ पे ऊपर लिख रहा हूँ, तो हमारा जो एलसीएम है, ठीक है, वो कितना आएगा जीरो आठ या चौबीस, यहाँ पर आ गया दो छः और दो कितने हो गए आठ, आठ सौ चौरासी। एलसीएम हमने निकाल दिया है, कितना है आठ सौ चौरासी। अब हमें धीरे धीरे दस हजार के समीप पहुंचना है, देखो, ठीक है। अब अगर आठ सौ चौरासी के अंदर इन सारी संख्याओं का भाग अगर जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि आठ सौ, सॉरी, आठ सौ चालीस है, तो आठ सौ चालीस का जो भी मल्टीपल होगा, जो भी मल्टीपल होगा उसमें भी इन सबका भाग जाएगा। भाई अगर मैं कहता हूं कि 840 के अंदर इन सारी संख्याओं का भाग जाता है, तो भले मैं 840 इंटू दो लिख लूं तो भी इसमें इन सबका भाग जाएगा जाएगा। भले ही दो लिखने से क्या फर्क पड़ेगा, आप तो 840 को काट लेंगे। भले आप दो की जगह तीन से गुणा करा लो तो भी देख लो इन सारी संख्याओं का इस पूरी संख्या में भाग जाएगा। आ रही है बात समझ में? मेरे कहने का मतलब ये है कि आप एलसीएम का कोई भी मल्टीपल ले लो, दी गई सारी संख्याओं का भाग जाएगा ही जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एलसीएम को मैं क्या करता हूँ, अब एक ऐसी संख्या से गुणा कराता हूँ ताकि वो दस हज़ार के पास तो पहुँचे, फिर हम और कुछ करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ आठ सौ चालीस को मैं गुणा करा रहा हूँ दस से एक बार के लिए। तो जब मैंने दस से गुणा कराया तो आठ हज़ार चार सौ मिला मुझे। कितना मिला? आठ हज़ार चार सौ। आप देख सकते हो आठ हज़ार चार सौ में इन सबका भाग जाएगा जाएगा ही, क्योंकि आठ सौ चालीस का मल्टीपल है ये। लेकिन अभी हम एग्जैक्ट पास में नहीं पहुँचे, देखो हमें बहुत पास पहुँचना है दस हज़ार के। इसका मतलब क्या करेंगे, हमारा काम दस से गुणा करने पर नहीं चलेगा, हमें ग्यारह से भी गुणा करके देखना पड़ेगा। आई बात समझ में? तो यहाँ पर आठ सौ चालीस इंटू ग्यारह करो आप, तो ग्यारह से गुणा करोगे तो वही बात है, इसके अंदर आप डायरेक्टली आठ सौ चालीस जोड़ दो तो यहाँ पे कितना आएगा, ज़ीरो चार, यहाँ पे दो आएगा एक और आठ और आठ। देखो क्या किया मैंने, मैं इसको ग्यारह से गुणा करूँ, इससे अच्छा यही होगा कि इसी में मैं आठ सौ चालीस को जोड़ दूँ। आई बात समझ? तो ज़ीरो, ये चार, ये बारह, यहाँ पर एक, ये कितना हो गया नौ, नौ हज़ार दो सौ चालीस तक तो मैं पहुँच चुका हूँ। आई बात समझ में? अभी भी देखो नज़दीक नहीं पहुंचा हूँ, अभी भी पॉसिबिलिटी है कि मैं थोड़ा और नज़दीक चला जाऊँ। इसका मतलब ये हुआ कि एक बार और 840 जोड़ो, इसका मतलब ये हुआ 12 से गुणा करा रहे हो आप, तो इसी में जोड़ दो 840, देखो कहाँ पहुँच रहे हो। तो 840 जब मैंने जोड़ा, ये आया ज़ीरो, ये आया आठ, और ये हो गया देखो आठ और दो कितना हो गया दस, यहाँ पर आ गया एक, नौ और एक कितना हो गया दस। अब आप मुझे बताओ कि दस हजार अस्सी और नौ हजार दो सौ चालीस दोनों में से ज्यादा समीप कौन है दस हजार के? आप कहोगे सर दस हजार अस्सी, तो फिर हमारा आंसर क्या होगा, दस हजार अस्सी होगा। आई बात समझ में? ये नहीं होगा। जल्दबाजी में कई बार होता है कि ऑप्शन ए लगा के आ जाता है, लेकिन सवाल क्या कह रहा है, समीपतम, जितना हो सके उतना नजदीक होना चाहिए। आई बात समझ में? तो ये है हमारा तरीका। आई होप आपको अच्छी तरीके से ये सवाल समझ में आ चुका है। बहुत ही अच्छा मेथड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं बात करूँ अगर एसएससी के एग्जाम्स की, स्पेशली बैंकिंग के अंदर शायद एलसीएम एचसीएफ नहीं आते हैं, और आ भी जाए तो बहुत रेयरेस्ट चांस के अंदर और कम सवाल आते हैं, हल्के से सवाल आते हैं। लेकिन एसएससी और रेलवे के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। और वही बात है, इसके अंदर भी कैसे पता चलेगा एग्जाम में एलसीएम और एच क्या लेना है, एलसीएम लेना है या एचसीएफ लेना है। तो या ये सारी की सारी चीज़ें हमने प्रीवियस पार्ट में डिस्कस खूब सारे सवाल किए, तो वहां से आपको आइडिया लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है देखो 46 नंबर क्वेश्चन। ये आपको कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो कि पूर्ण वर्ग हो तथा तीन चार पाँच छह सात प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित हो। पहली चीज तो यह है कि पूर्ण वर्ग होनी चाहिए। अब काफी बार ऐसे ऑप्शन मिलेंगे कि दो तीन ऑप्शन तो यूं ही एलिमिनेट हो जाएंगे क्योंकि वो पूर्ण वर्ग नहीं है। ऐसा सवाल हमने प्रीवियस पार्ट में किया था, याद हो आपको। लेकिन यहाँ पे तो सारे पूर्ण वर्ग है, यानी हम यहाँ पर ऑप्शन एलिमिनेट तो नहीं कर सकते। फिर दूसरा तरीका क्या है आपके पास, तो आप एक एक ये जो संख्या दे रखी है ना ये वाली, आप one by one option check करो, लेकिन वही बात है लंबा पड़ेगा। तो फिर हम, हम आते हैं एलसीएम के ऊपर, एलसीएम की हेल्प लेते हैं। भाई छोटी से छोटी संख्या याद करनी है ना, तो छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी गई सारी संख्याओं का भाग चला जाए उसको हम क्या कहते हैं?
एलसीएम क्या होता है? वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी गई सारी संख्याओं का भाग चला जाए। आई बात समझ में? करना क्या? एलसीएम निकालना, एलसीएम निकालो एक बार, देखते हैं क्या मिलता है। तो मैंने तीन लिखा, ये कट गया, ये कट गया। फिर दो लिखते हैं तो ये आ गया दो, ये कट गया, ये आ गया चार। फिर लिख दिया मैंने दो, ये कट गया, ये आ गया, और यहाँ पे कितना आ जाएगा दस। तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, और बारह इंटू ज़ीरो कितना हो गया एक सौ बीस। अब देखो एलसीएम हमने निकाल दिया एक सौ बीस, यानी वह छोटे से छोटी संख्या एक सौ बीस है जिसमें इन दी गई सारी संख्याओं का भाग चला जाएगा। लेकिन सवाल क्या कह रहा है, आपको पूर्ण वर्ग संख्या होनी चाहिए वो। तो पूर्ण वर्ग होनी चाहिए, इसका मतलब क्या हुआ कि 120 तो पूर्ण वर्ग है नहीं, तो फिर इसके मल्टीपल करते चलो, इसके मल्टीपल करते चलो, गुणा करते चलो। या फिर क्या कर सकते हो कि 120 से विभाजित होना ही चाहिए, वही हमारा आंसर होगा। क्या इसके अंदर 120 का भाग जाता है क्या? नहीं जाता है, नहीं जाता, इसका मतलब ये हमारा आंसर नहीं है। इसके अंदर जाता है क्या 120 का? नहीं जाता है। इसके अंदर देखो जाता है क्या? नहीं जाता है। इसका मतलब ये हमारा correct answer option D. Clear है? और नहीं तो आप ऐसे ऐसे गुणा करके भी पहुँच सकते हो, जैसा हमने इस सवाल में किया था। कहाँ पे किया था? यहाँ पे। लेकिन गुणा करेंगे तो काफी बड़ी बड़ी चीजें मिलेगी, दूर, काफी दूर तक जाना पड़ेगा। तो आप जो सही लगता है वो आप कर सकते हो। 120 तक आने के बाद ऑप्शन एलिमिनेट कर लो, बेस्ट है। ठीक है, आगे बढ़ते। अगला सवाल क्या कह रहा है, सैंतालीस नंबर सवाल देखो, ये कह रहा है कि अठारह सौ छप्पन में से कौन सी न्यूनतम संख्या घटाई जाए कि शेषफल को सात बारह सोलह से विभक्त करने पर प्रत्येक दशा में चार शेषफल आए। ठीक है, अठारह सौ छप्पन में से ये कह रहा है कि आप क्या माइनस करोगे ताकि इन सबसे विभाजित करने पर चार शेषफल आए। तो हम एक काम करते हैं पहले तो कि सात बारह सोलह का एलसीएम निकालते हैं एक बार। ठीक है, एलसीएम निकालते हैं तो कितना आएगा? अगर मैं लिखता हूँ चार, ये आएगा तीन, ये आएगा चार, फिर आ जाएगा बारह और फिर आ जाएगा सात। ठीक है, बारह चौक कितना हो गया अड़तालीस, और इंटू सात कर लो कितना हो गया, और सात सौ सत्ती गुण पचास और सातों अट्टी कितने हो गए, ये देखो छप्पन, यहाँ पर आ गया पाँच, अट्ठाईस और पाँच कितने हो गए तैंतीस, कितना आया तीन सौ छत्तीस। तीन सौ छत्तीस तो अभी हमारा एलसीएम है केवल, अभी हमारा काम पूरा नहीं होगा। ठीक है, तीन सौ छत्तीस तो हमने सिर्फ और सिर्फ अभी तक एलसीएम निकाला है। अब देखो एलसीएम हमने निकाल दिया कितना है तीन सौ छत्तीस। आपको क्या कह रहा है, अठारह सौ छप्पन में से कौन सी न्यूनतम संख्या घटाई जाए कि इन सबसे भाग देने पर चार शेषफल आए। अब यहाँ तक आने के बाद आप लो ऑप्शन की हेल्प। अगर आप अठारह सौ छप्पन में से एक सौ सैंतीस घटाओगे, देखना एलसीएम हमने निकाल दिया, उसको अलग रखना साइड में। सोलह में से सात जाएगा तो आ गया नौ, चार में से तीन जाएगा तो आ गया एक, आठ में से एक चला जाएगा तो आ गया सात, यहाँ पर आ गया एक, कितना आ रहा है सत्रह सौ उन्नीस। ठीक है, ये हमने निकाल दिया। अब सत्रह सौ उन्नीस में आप इन सब का वन बाई वन डिवाइड लगाओ, इससे अच्छा आप क्या करो एलसीएम का ही डिवाइड लगा के देख लो। आई बात समझ में? क्योंकि अगर इन सब का भाग जाना चाहिए, इसका मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल में भी, लीस्ट कॉमन मल्टीपल खुद भी तो डिवाइड होगा, जब भी तो ये सब का भाग जा पाएगा।
इसका मतलब हम क्या करेंगे अब? अब 1719 के अंदर चेक करेंगे कि क्या थ्री थ्री सिक्स डिवाइड कर रहा है। अगर कर रहा है तो क्या लास्ट में शेषफल के रूप में चार दे रहा है क्या? अगर शेषफल चार दे रहा है तो ठीक है, नहीं है तो अगले बढ़ो, आगे बढ़ो, अगले ऑप्शन को चेक करो। ठीक है? तो चेक करते हैं इसको, देखो कहाँ तक हो सकता है यहाँ पर देखो। तो 336 है। डिवाइड अगर हम देखें तो 336 से छह बार तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, पाँच बार एक बार करके देखते हैं क्या होता है। छह पंजे तीस हो गया, यहाँ पर आ गया तीन, पाँच तीन पंद्रह और तीन अठारह, यहाँ पर आ गया एक पंद्रह और एक कितना हो गया सोलह। यहाँ पर आ जाएगा सोलह सौ अस्सी, यहाँ पे लगा दिया मैंने माइनस, यहाँ पर आ गया पाँच, ठीक है? ये हो जाएगा नौ, ग्यारह में से आठ जाएगा तो हो गया देखो तीन, थर्टी नाइन, क्लियर? उसके बाद अब आगे तो डिवाइड जा नहीं रहा है, लेकिन शेष फल कितना आ रहा है, थर्टी नाइन आ रहा है। हमारा तो काम इतना ही था, शेष फल चेक करना। तो शेष फल तो थर्टी नाइन आ रहा है, इसका मतलब ये आंसर हो नहीं सकता। मुझे क्या चाहिए शेष फल के रूप में? एक सौ चालीस चाहिए। आ सॉरी शेष फल के रूप में मुझे कितना चाहिए? चार चाहिए। ठीक है, तो चलिए ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं फिर अगले ऑप्शन को चेक करते हैं, 140 को चेक करते हैं। तो अगर मैं अठारह सौ छप्पन में से 140 को माइनस कर दूं तो ये आएगा छः एक सात एक। ठीक है, अब इसके अंदर आप लगाओ डिवाइड, किसका डिवाइड लगाएंगे? वही तीन तीन छः का, पांच बार में लगा था लगभग। ठीक है, मिटा दिया मैंने, मैं भूल भी गया हूँ क्या मिला था गुणा करने पर, वापस कर लेते हैं। तीस यहाँ पर आ गया, तीन पंद्रह और तीन अठारह, यहाँ पर आ गया एक पंद्रह और एक सोलह, सोलह सौ अस्सी मिला था। ये लिख दिया सोलह सौ अस्सी, कितना आएगा? छत्तीस आएगा। क्या आ रहा है? छत्तीस आ रहा है, लेकिन शेष पर क्या चाहिए? चार चाहिए। हटाओ फिर, ये भी आंसर नहीं हो सकता। आगे बढ़ेंगे, एक सौ बहत्तर को चेक करेंगे। ठीक है, एक सौ बहत्तर को चेक जब मैं करता हूं तो अठारह सौ छप्पन में से घटाओ आप एक सौ बहत्तर को, यहाँ पर आ गया चार, पंद्रह में से सात चला जाएगा तो कितना आ गया आठ, सात में से एक जाएगा तो कितना आ गया छह आ गया, और फिर यहाँ पर कितना है एक है। अब देखो यहाँ पर सोलह सौ चौरासी के अंदर आप भाग लगाओ, किसका लगाएंगे? हम लगाएंगे एलसीएम का तीन सौ छत्तीस का। आप देखोगे सोलह सौ अस्सी तक चला गया पूरा पांच बार में, शेष फल चार बचा और हमें यही तो चाहिए था। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। डी हम चेक भी नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि छोटी संख्या हमें मिल चुकी है। ठीक है भाई, तेरह सौ इकसठ से इससे बड़ा ही है तो क्यों चेक करें। तो ऑप्शन सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टी एट नंबर। ये क्वेश्चन हमें कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे दो तीन चार पाँच छह में से किसी भी संख्या से विभक्त करने पर एक शेष बचे परंतु सात से पूर्णतः विभाजित हो। अब अगर सात से पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए हमारी संख्या तो आप तो ऑप्शन पकड़ो सीधा, क्या इकसठ के अंदर सात का भाग जाता है? नहीं जाता है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, किसी भी हालत में नहीं हो सकता। बाकी के दूसरे ऑप्शन भी चेक कर लो, इसमें भाग लगाओ, देखो सात का बिल्कुल जा रहा है, इसमें सात का भाग लगाओ, इक्कीस तक चला गया, छह आगे चला गया, बिल्कुल जा रहा है, इसमें भी सात का जा रहा है। चलो एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हुआ, कोई बात नहीं। बाकी तीन को अभी हम काटेंगे नहीं, डायरेक्ट नहीं पता चल पाएगा क्योंकि तीनों में सात का भाग जा रहा है। तो फिर हम अब हेल्प लेंगे इनकी। आई बात समझ में? आपने याद हो तो हमने पिछले सवाल में तो कुछ ऐसे सवाल किए थे, पिछले पार्ट में कुछ ऐसे सवाल किए थे जहां पर सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते थे एक को छोड़कर।
वहाँ पर सीधा फिर हम आंसर लगा देते हैं। यहाँ पर फिर भी तीन मिला है तो फिर हम मेथड पे जाएँगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, इन सबसे विभाजित करने पर एक मिलना चाहिए। तो पहले तो विभाजित करने वाली संख्या है कौन सी? मतलब वह संख्या कौन सी जिसमें सबका विभाजित, सबका भाग चला जाए। तो मैं लिखता हूँ दो, ये एक, ये दो बार में कट गया, ये तीन बार में कट गया। फिर लेता हूँ तीन तो ये कट गया, ये कट गया, और फिर मैं लेता हूँ दस। तीन इंटू दो छः छः इंटू दस कितना हो गया? साठ हो गया। यानी जो हमारा एलसीएम है, कितना आ गया? सिक्सटी आ गया। ठीक है, एलसीएम कितना आ गया? सिक्सटी आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। एलसीएम अगर सिक्सटी है, इसका मतलब ये हुआ कि आप तो ऑप्शन को इस बार सिक्सटी से डिवाइड करके देखो, और एक शेषफल मिलना चाहिए। साठ का भाग लगाता हूँ तो एक शेषफल मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, लेकिन छोटी से छोटी संख्या है या नहीं है वो चेक करने के लिए इसको लगाओ साठ का भाग। तो साठ का भाग जब आप लगाओगे तो एक शेषफल तो नहीं मिल रहा है यहाँ पर, हटा लो फिर ये। इसमें जब आप साठ का भाग लगाओगे तो एक शेषफल तो नहीं मिल रहा है यहाँ पे, इसको भी हटा लो। तो फिर हमारा आंसर क्या है? ऑप्शन ए। और आप मेथड से भी जा सकते ठीक है, साठ का मल्टीपल लेते रहो, ठीक है, और फिर एक जोड़ लो। क्लियर है? इस चीज़ का भी ध्यान रखना, सात का डिविजिबल है। फिर वो मेथड पे जा रहा हो तो पूरा मेथड फॉलो करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा थोड़ी थोड़ी सी ऑप्शन की भी हेल्प लेते रहे। आगे बढ़ते हैं। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है। ये आपको कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे 12, 15, 16 से भाग देने पर सात, दस और ग्यारह शेष बचे। मतलब यह है कि अगर आप 12 का भाग लगा रहे हो तो सात शेष बचना चाहिए, अगर 15 का भाग लगा रहे हो तो 10 शेष बचना चाहिए, अगर अगर आप 16 का भाग लगा रहे हो तो 11 शेष बचना चाहिए। ठीक है, ऐसी छोटी से छोटी संख्या तो पकड़ो ऑप्शन, मेथड पे क्या हो जाए, ऑप्शन है जब। तो 12 का डिवाइड लगाओ आप, इसमें 12 का डिवाइड 108 तक जा रहा है, यानी सात शेष फल आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। 15 का अगर मैं डिवाइड लगाऊँ यहाँ पर तो 105 तक जा रहा है, 10 शेष फल आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। फिर अगर मैं 16 का डिवाइड लगाता हूँ इसके अंदर देखो तो 16 का डिवाइड कहाँ तक जा रहा है इसके अंदर, 16 पंजे अस्सी, फिर छिन्नू हो गया, चिन्नू के बाद 16, 102, 112 तक जा रहा है, लेकिन शेषफल तीन आ रहा है यहाँ। आई बात समझ में? भाई यहाँ पर जब मैंने 16 का भाग लगाया तो यहाँ पर हम देख सकते हैं 112 तक जा रहा है, तीन शेष पर आ रहा है, लेकिन मुझे 11 चाहिए शेष पर, ये हटा लो फिर ये नहीं हो सकता। इस पे आओ, 12 का भाग लगाते हैं अगर हम, तो यहाँ से हम देखेंगे 240 तक तो पूरा जाता है, तो 240 में से 12 घटा लो, कितना आ गया 228, 228 तक तो पूरा जा रहा है, सात शेष पर बिल्कुल है। 15 का अगर हम भाग लगाएँ यहाँ पर तो क्या 10 शेष फल आता है क्या? 10 शेष फल आने के लिए ये हुआ कि 225 के अंदर 15 का डिवाइड जाना चाहिए, बिल्कुल जा रहा है, मतलब पॉसिबल है। फिर आगे चेक करते हैं, इसमें लगाओ आप 16 का भाग, 16 का भाग लगाने पर क्या 11 शेष फल आ रहा है क्या, चेक करते हैं। तो 16 का जब मैं भाग लगाता हूँ, एक बार में चला गया 16 एकम 16, सात आगे भेज दूं तो पिचहत्तर मिल रहा है, 16 चौक चौसठ, बिल्कुल 11 मिल रहा है शेषफल, चौसठ तक चला गया मतलब शेषफल 11 मिल रहा है, मतलब ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है। और इससे छो, सबसे छोटा तो फिर यही बचा, इसको हटा लो, बाकी ऑप्शन चेक ही नहीं करेंगे क्योंकि छोटे से छोटी संख्या पूछी है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी।
आई बात समझ में? ऐसे सवाल मात्र दस सेकंड के अंदर कर सकते हो, मात्र दस सेकंड के अंदर। इसीलिए मैं मैक्सिमम सवालों को एलसीएम एचसीएफ के मैक्सिमम सवालों को मैं आपको ऑप्शन से करना सिखा रहा हूँ। आई बात समझ में? ऑप्शन से करोगे तो जल्दी हो जाएगा, ठीक है? कोशिश यही रखनी है इस चैप्टर में। आगे बढ़ेंगे, अगले सवाल को देखेंगे। ये उसी टाइप का सवाल है, ये मैं आपके लिए छोड़ूँगा, क्या है इसका आंसर आप बताएँगे कमेंट में। वही बात है, पंद्रह का डिवाइड लगाने पर सात शेषफल चाहिए, पच्चीस का डिवाइड लगाने पर सत्रह चाहिए, इसका डिवाइड लगाने पर ये चाहिए और पैंतालीस का डिवाइड लगाने पर ये चाहिए। चेक कर लो वन बाय क्लियर? आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर के साथ में, क्या है इसका आंसर। अगला सवाल देखते हैं क्या है, ये है हमारा इक्यावन नंबर सवाल। ये कह रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी, बड़ी से बड़ी, जिसे पाँच हजार आठ सौ चौंतीस में से घटाने पर प्राप्त संख्या इन सब में से पूर्णतः विभाजित हो जाए। ऐसा सवाल हमने पहले भी किया था, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि 20, 28, 32 और 35 इन सब का एलसीएम कितना है। तो अगर मैं लेता हूं सात तो ये आ गया चार, ये आ गया पांच। फिर अगर मैं लेता हूं दो, ये आ जाएगा दस, ये आ जाएगा दो, ये आ जाएगा सोलह। फिर मैं लेता हूं पांच, ये आ जाएगा दो, ये हट गया, और फिर मैं ले लेता हूं सोलह ही ले लेता हूं, तो फिर ये वाला दो भी कंसिडर हो जाएगा। सोलह पंजे अस्सी और अस्सी इंटू दो कितने हो गए, एक सौ साठ। इंटू करना है मुझे सात, ठीक है, इंटू सात करेंगे। अब इसको एक बार हटा लेते हैं यहाँ से, ये कितना हो जाएगा एक सौ बारह और पीछे लगा लो जीरो। क्लियर है यहाँ तक? I hope सारी चीजें आपको समझ में आ रही है। ये अभी तक हमने केवल एलसीएम निकाला है, तो हम एक एक करके इन सब का डिवाइड लगाएंगे, इससे अच्छा इन सब का एलसीएम निकाल लेते हैं, फिर बाकी चेक कर लेंगे। अब वन बाय वन देखना, पाँच हजार आठ सौ चौंतीस में से छोटी बड़ी से बड़ी संख्या घटानी इस बार, तो बड़े से बड़ा वाला ऑप्शन पकड़ो, ठीक है, बड़े से बड़ा ऑप्शन पकड़ो। तो जब आप बड़े से बड़ा ऑप्शन ये है, देखो इसको पकड़ो, सैंतालीस चौदह करते हैं, देखो यहाँ पर आया जीरो, यहाँ पर आया दो, यहाँ पर आया एक, यहाँ पर आया एक, क्या मिल रहा है ग्यारह सौ बीस। ग्यारह सौ बीस के अंदर इसका डिवाइड जा रहा है क्या? बिल्कुल जा रहा है। भैया वन बाई वन इन सबका डिवाइड लगाओ, इससे अच्छा एलसीएम निकाल लो, ठीक है। एलसीएम के अंदर सारी चीजें उपस्थित है ये ऑलरेडी, इसीलिए कह रहा हूँ। तो एलसीएम इसके अंदर चला जाएगा ग्यारह सौ बीस का भाग, इसका मतलब क्या हो गया, ऑप्शन सी करेक्ट है, बाकी नहीं होगा, बाकी नहीं होगा। बड़ी से बड़ी संख्या हमने निकाल ली है, दी गई संख्याओं में बोला, इनमें से कोई नहीं यहाँ पे नहीं देना चाहिए इसको, क्योंकि इससे बड़ी संख्या भी पॉसिबल हो सकती है, इसलिए यहाँ पर ये सी हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, बावन नंबर सवाल देखो, चार संख्याओं की बड़ी से बड़ी संख्या, चार संख्या, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो बारह, पंद्रह, अट्ठारह और सत्ताईस में से प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित है। अगर प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित है तो हम तो पहले वह छोटे से छोटी संख्या निकालते हैं जिसमें इन सबका भाग चला जाए, ठीक है। इसलिए मैं क्या करता हूं, यहां पर निकालता हूं एलसीएम। तो यहां पर अगर मैं तीन लेता हूं, ये चार आ गया, ये पांच आ गया, ये छह आ गया, ये नौ आ गया। फिर मैं तीन और लेता हूं तो ये दो आ गया, ये तीन आ गया। फिर मैं लेता हूं छः पाँच, ठीक है, छः ले लिया, पाँच ले लिया, छः जब लिया तो यहाँ से दो भी आ गया था, बचा दो केवल, तो वो दो लिख लिया। एलसीएम निकालना है, फास्ट निकालना ही पड़ेगा। और ये पहले पार्ट से अगर आप मेरे साथ साथ करोगे ना तो आप भी कर सकते हो इतना। फिर अब आगे बढ़ते हैं, तीन तिया नौ, नौ छिंग चौपन, ठीक है, चौपन इंटू दो कितने हो गए एक सौ आठ, और एक सौ आठ इंटू पाँच कितने हो गए पाँच सौ चालीस। तो हमारा जो एलसीएम है वो कितना आ गया, फाइव फोर्टी आ गया। चलिए एलसीएम हमने निकाल दिया, लेकिन हमें चार अंकों की संख्या चाहिए। एलसीएम के अंदर जरूर इन सबका भाग तो चला जाएगा, लेकिन ये बड़ी से बड़ी संख्या थोड़ी है और ना ही ये चार अंकों की है। लेकिन ये जरूर है कि जो भी बड़ी से बड़ी संख्या होगी या फिर जो भी चार अंकों की संख्या होगी, इसमें 540 का तो भाग जाएगा ही जाएगा, या फिर वो संख्या 540 का मल्टीपल तो होगी ही होगी। इसका मतलब ये हुआ कि 540 को आप धीरे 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 चार अंकों की संख्या तक पहुंचाओ। कहां तक पहुंचाना है? चार अंकों की संख्या कहाँ क्या होती है? लास्ट बड़ी से बड़ी चार अंकों की संख्या, तो ये होती है हमारी नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। तो इसके नजदीक तक पहुंचाओ आप इसको, ठीक है। तो नजदीक तक पहुंचाते हैं, देखो कैसे पहुंचा सकते हैं हम। हम इसको वन बाई वन गुणा करेंगे। अगर मैं इसको दस से गुणा करता हूं तो चौपन सौ मिलेगा। चौपन सौ के अंदर आप देख सकते हो सबका भाग जा रहा है और चार अंकों की संख्या भी है, लेकिन ये बड़ी से बड़ी संख्या नहीं है, इसके अंदर और भी पॉसिबल है, इससे बड़ी संख्या और भी पॉसिबल है, इसलिए इससे काम हमारा चला नहीं। तो फिर 540 को मैं कुछ और 15 से गुणा करा के देखता हूँ। आ रहा है बात समझ में? 15 से गुणा करा के देखता हूँ। धीरे धीरे मेरे को इसके नजदीक पहुंचाना है इसको। तो ये आ गया जीरो, पंद्रह चौक कितना हो गया साठ, यहाँ पे आ गया छह, पिचहत्तर और छह कितने हो गए, ये हो गया इक्यासी। कितना आ रहा है? आठ हजार सौ आ रहा है, आठ हजार सौ आ रहा है, लेकिन अभी भी और भी पॉसिबिलिटी है और नजदीक हम जा सकते। तो फिर पंद्रह की जगह आप गुणा करो सत्रह से। आई बात समझ? वन बाई वन इस तरीके से आपको करना है। तो सत्रह से गुणा करूं, इससे अच्छा मैं क्या करता हूं कि 540 का डबल यानी एक हजार अस्सी इसी में जोड़ लूं। आई बात समझ में? 540 का डबल कितना हो गया, एक हजार अस्सी हो गया, इसमें जोड़ लिया भाई पंद्रह तक का गुणा ये रहा, दो बार और जोड़ दिया तो सत्रह तक का गुणा मिल गया ये आपको। और नहीं तो आप इसको ऐसे ही सत्रह से गुणा कर लो, आपको ये मिल जाएगा। कहां तक पहुंच गए? नौ हजार एक सौ अस्सी तक पहुंच गए। बड़ी से बड़ी संख्या, क्या इससे बड़ी संख्या और पॉसिबल है? तो बिल्कुल है। सत्रह से गुणा किया, इस बार आप अठारह से गुणा करके देख लो भाई, अठारह से गुणा करो, इससे अच्छा इसी में पाँच सौ चालीस जोड़ लो, कितना आएगा? जीरो, आठ और चार कितना आ गया बारह, ये आ गया सात, ये आ गया नौ, नौ हजार सात सौ बीस तक हम पहुंचे। क्या इससे बड़ी कोई संख्या पॉसिबल है? तो आप इसके अंदर एक बार और जोड़ो पाँच सौ चालीस, तो जब आप पाँच सौ चालीस जोड़ोगे तो फिर वो बड़ी संख्या हो जाएगी, पांच डिजिट की संख्या बन जाएगी, वो दस हजार को क्रॉस कर लेगी। आई बात समझ में? इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? यही होगा नौ हजार सात सौ बीस।
यानी धीरे धीरे आपको पहुँचना है। आप पहले एलसीएम निकाल लो। अगर एलसीएम के अंदर सबका भाग जाता है, इसका मतलब एलसीएम के मल्टीप्लाई में आप कुछ भी कर दो, उसके अंदर दी हुई सारी संख्याओं का भाग तो जाएगा ही जाएगा। एक बात समझ में? अब इसको वहाँ तक पहुंचाओ आप जो सवाल कह रहा है। आपको कह रहा है बड़ी से बड़ी और चार अंकों की, तो मैंने बड़ी से बड़ी और चार अंकों तक की संख्या तक पहुँचाने की इसको कोशिश करी, तो वो आपको आइडिया लगाना पड़ेगा कि 540 को मैं किससे गुणा करूँ, तो आप पहले 10 से करो, वहाँ से थोड़ा हमारा कम हो जाएगा, संख्या धीरे धीरे हम नज़दीक तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। क्लियर है? तो ये था हमारे सवाल, हमने बावन तक के सवाल कर लिए हैं। अब इसके जो आगे के सवाल है वो हम अपकमिंग पार्ट्स के अंदर करेंगे, आप बने रहें। I hope सारी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रही है। कमेंट में जरूर लिख के बताएँ कि आपको कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, लाइक भी करें। बाकी वीडियो में इतने रखते हैं। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Taiyari.